संघ प्रमुख Mohan Bhagwat भागलपुर पहुंचे हैं और बिहार पुलिस प्रशासन उनकी सुरक्षा में चारों तरफ से जुट चुकी है। बासठ जगहों पर मजिस्ट्रेट की तैनाती की गई है और भागलपुर के सबसे बड़े पुलिस अधिकारी खुद तमाम जगहों पर जाकर संघ प्रमुख के पहुंचने के पहले सुरक्षा का जायजा ले रहे हैं और सुनिश्चित किया जा रहा है कि संघ प्रमुख के रास्ते में एक भी रुकावट ना आ जाए, उनको कोई खरोच ना आ जाए। संघ प्रमुख Mohan Bhagwat का काफिला जब सड़क मार्ग से गुजर रहा था तब देखकर किसी को भी इस बात का अंदाजा हो जाएगा कि किसी अति प्रमुख व्यक्ति का काफिला सड़क मार्ग से गुजर रहा है। भागलपुर में सुरक्षा कितनी कड़ी है तो इसका अंदाजा इस बात से लगाइए कि भागलपुर शहर में बासठ जगहों पर मजिस्ट्रेट तथा पुलिस बल की तैनाती की गई है। संघ प्रमुख Mohan Bhagwat को गंगा नदी का पुल पार करना था तो इसके लिए नदी में स्टीमर पर सुरक्षा बल के जवान तैनात हैं और एसडीआरएफ की टीम स्टीमर के जरिए सुरक्षा का ख्याल रख रही है। बताया जा रहा है कि संघ प्रमुख Mohan Bhagwat का काफिला जब पुल को पार करता है तब नीचे नदी में सुरक्षा बल के जवान पानी में स्टीमर के जरिए पेट्रोलिंग कर रहे हैं। अब इतने से आप Mohan Bhagwat की सुरक्षा का अंदाजा लगा सकते हैं और बिहार पुलिस की प्रशासन इसके लिए पूरे जी जान से जुट चुकी है। आगे हम आपको सब कुछ बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम explainer.
CBSE, ICSE, Bihar board के बच्चे जिन्हें क्लास 11th ट्वेल्थ के साथ ही सीए, सीएस, सीएमए, सीयूईटी तथा आईपीएमएटी की परफेक्ट तैयारी करनी है, वो अभी आए वीएम कॉमर्स एकेडमी, जहां लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के माध्यम से आपके टीचर्स आपकी पढ़ाई, डाउट्स क्लियर और काउंसलिंग करवाएंगे। एडमिशन शुरू हो गए हैं। सभी डिटेल्स और फोन नंबर स्क्रीन पर उपलब्ध हैं। जल्दी करें क्योंकि सीट्स आर लिमिटेड.
संघ प्रमुख Mohan Bhagwat को लेकर चाहे जितनी भी बात कर ली जाए कि वह कितने अच्छे हैं, कितने बुरे हैं, चाहे आरएसएस कितनी अच्छी है, कितनी बुरी है, लेकिन जब संघ प्रमुख बिहार में कदम रखते हैं तब बिहार सरकार की पूरी जो खुफिया तंत्र है उनकी सुरक्षा में लग जाती है। भागलपुर में मात्र कुछ घंटे के लिए संघ प्रमुख का आगमन होता है और पूरा शहर मानो उनके स्वागत में खड़ा रहता है और सिर्फ शहर नहीं बल्कि शहर का प्रशासनिक अमला उनकी सेवा में जुट जाता है। भागलपुर में संघ प्रमुख Mohan Bhagwat की सुरक्षा को लेकर जो जानकारी आ रही है, जो बड़े स्तर की तैयारी है, उसके मुताबिक भागलपुर की प्रशासन ने आपातकाल की स्थिति से निपटने के लिए पूरी तैयारी करके रखा गया है और पहले से ही सुरक्षा एजेंसियों ने संघ प्रमुख के भागलपुर दौरे को लेकर चिंता जाहिर कर दी थी कि यहां पर आतंकी संगठनों की नजर पर संघ प्रमुख Mohan Bhagwat रहेंगे। और इसके बाद से बिहार सरकार का प्रशासनिक अमला इस बात में जुट गया कि Mohan Bhagwat के ऊपर बिहार में एक खरोच तक नहीं आएगी। Mohan Bhagwat का काफिला जब सड़क मार्ग से गुजर रहा होता है तब वहां पर तमाम गाड़ियों को रोका जाता है और इस बात को सुनिश्चित किया जाता है कि किसी भी प्रकार की छोटी सी भी चूक ना हो और इसके लिए जो भागलपुर जिले के बड़े-बड़े आईपीएस अधिकारी हैं वह खुद अलग-अलग जगहों पर जाकर सुरक्षा की दृष्टि से जायजा लेते हैं और वह हर पल सुनिश्चित किया जाता है कि Mohan Bhagwat कड़ी सुरक्षा के घेरे में रहे। संघ प्रमुख Mohan Bhagwat का भागलपुर में कई सारे कार्यक्रम हैं और एक कार्यक्रम ऐसा भी है जहां पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो बुजुर्ग स्वयंसेवक हैं, जिन्होंने आरएसएस में अपनी सेवा दी, जिन्होंने आरएसएस के जरिए जो आरएसएस कहता है उसके मुताबिक देश की सेवा की, उनको विशेष तौर पर आमंत्रित किया गया है और बताया गया है कि संघ प्रमुख उनसे मुलाकात करेंगे, बातचीत करेंगे। फिलहाल आप खुद सोचिए कि Mohan Bhagwat के ऊपर राजनीतिक तौर पर जितनी भी कटाक्ष कोई कर ले, जितनी भी कोई पार्टी उनका विरोध कर ले, लेकिन जब संघ प्रमुख उसके अपने राज्य में या उसके अपने शहर में कदम रखते हैं, तब उसी राजनीतिक पार्टी की सरकार संघ प्रमुख को एक खरोच तक ना आ जाए इसकी जिम्मेदारी उठाती है। संघ प्रमुख Mohan Bhagwat का भागलपुर पहुंचना कई दिनों से चर्चा का विषय बना हुआ था और केंद्र सरकार की सुरक्षा एजेंसी लगातार कह रही थी कि भागलपुर दौरे पर संघ प्रमुख Mohan Bhagwat की सुरक्षा को लेकर अगर कड़ा इंतजाम नहीं हुआ तो संघ प्रमुख Mohan Bhagwat नक्सलियों से लेकर आतंकियों तक के निशाने पर बने हुए हैं। और इसीलिए जब संघ प्रमुख Mohan Bhagwat का काफिला गंगा नदी पर बने भागलपुर के ऐतिहासिक विक्रमशिला पुल को क्रॉस करता है, तब भी नदी में स्टीमर पर बैठकर सुरक्षा बल के जवान नदी में पेट्रोलिंग करते हैं, पानी में पेट्रोलिंग करते हैं और सुनिश्चित करते हैं कि पानी से भी उनके ऊपर कोई हमला ना हो जाए, पानी से भी उनके ऊपर कोई कहीं किसी प्रकार की सुरक्षा में उनमें खलल ना पड़ जाए। बाकी Mohan Bhagwat का भागलपुर दौरा चर्चा का विषय बना हुआ था। अब कुछ घंटे के लिए Mohan Bhagwat भागलपुर में पहुंचते हैं। बड़े-बड़े आईपीएस अधिकारी और आईएएस अधिकारी उनकी सुरक्षा को लेकर हर मिनट पर जाकर तमाम जगहों का दौरा लेते हैं और बासठ मजिस्ट्रेट और जो, जो सुरक्षा बल के जवानों की टीम होती है उसको तैनात किया गया है। आपकी इस पर प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो तमाम जानकारी आएगी वो हम आप तक पहुंचाएंगे। आप Janta Junction के साथ बने रहिए। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के पीयूष खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।